लोकसभा चुनावों को लेकर बयानबाजी काफी तेज हो गई है। उत्तराखंड सरकार के पूर्व राज्य मंत्री राहुल यादव ने भाजपा सरकार पर प्रहार करते हुए कहा कि नरेंद्र मोदी ने राफेल मामले में चोरी की है और देश के किसानों को धोखा देने का काम किया है। साथ ही राहुल यादव ने उत्तराखंड प्रदेश में कांग्रेस की बड़ी जीत का दावा किया। इस पर खास बातचीत की हमारे प्रमुख संवाददाता रजत अग्रवाल ने।
उत्तराखंड में चुनावी घमासान अपने चरम पर है और हम इसी क्रम में हम मौजूद हैं नैनीताल लोकसभा क्षेत्र में और अभी हमारे साथ मौजूद हैं उत्तराखंड के पूर्व राज्य मंत्री राहुल यादव। जी राहुल जी, क्या कुछ देखते हैं इस बार उत्तराखंड की जनता का क्या है मिजाज?
उत्तराखंड की जनता पूरी तरीके से हमारे साथ है, कांग्रेस पार्टी के साथ है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी गरीबों की, नौजवानों की, किसानों की, दबे कुचलों की, पिछड़े वर्गों की पार्टी है और कांग्रेस की सरकार 2019 में बनने जा रही है। बहुत खुशी की बात है, बहुत खुशी का है माहौल उत्तराखंड में।
तो इस बार दो जो 2014 में जो वादे किए थे भाजपा ने, तो वहीं अब 2019 है, तो क्या देखते हैं उन वादों का और उन मुद्दों का?
2014 में तो बहुत सारे वादे किए थे मोदी जी ने कि हम 15-15 लाख रुपए खातों में डालेंगे हर नौजवान के, किसान के, हर वर्ग के लोगों के लिए। लेकिन मुझे लगता है कि उन्होंने 15-15 लाख क्या 15-15 रुपए नहीं डाले, तो इस चीज़ को भुगतना होगा मोदी जी को। और किसानों का कर्ज माफ़ नहीं किया मोदी जी ने, उनको धोखा दिया। हमारी गंगा माँ को, जो उत्तराखंड की बेटी है, उसको धोखा दिया, गंगा साफ नहीं कराई। और डीजल, पेट्रोल, गैस, दाल, चावल सबको महँगा किया मोदी जी ने। और हमने अपने मैनिफेस्टो में कहा है कि हम छः हज़ार रुपये महीने के हिसाब से, यानी कि बहत्तर हज़ार रुपये साल के हिसाब से जो बेरोज़गार युवा हैं उनको हम पैकेज में लाकर उनको हम रोज़गार देंगे। और राहुल गांधी जी के नेतृत्व में 19 में सरकार बनेगी और माननीय हरीश रावत जी सांसद होंगे नैनीताल से, जहां हम घूम रहे हैं अभी।
तो ये थे उत्तराखंड के पूर्व राज्य मंत्री राहुल यादव और इनका साफ तौर पर कहना है कि इस बार देश में कांग्रेस वापसी कर रही है। कैमरा पर्सन सुदेश रावत के साथ मैं रजत अग्रवाल, CMN news, Nainital.